दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस के सबसे बड़े महामुकाबले में पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय टीम निन्यानवे परसेंट हार चुकी थी, लेकिन उसके बाद दोस्तों रोहित शर्मा और ऋषभ पंत ने चमत्कार कर दिया और पाकिस्तान के मुंह से जीत को खींच निकाला और भारतीय टीम को हारा हुआ मुकाबला जिताया। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भारत और पाकिस्तान के बीच में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस का सबसे बड़े रोमांचक मैच का पूरा हाईलाइट्स। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो कि भारतीय टीम इस बार टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस का खिताब जीते तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार चौबीस का सबसे बड़ा और महामुकाबला आखिरकार अमेरिका के न्यूयॉर्क के स्टेडियम में शुरू हो गया, जहां पे कप्तान रोहित शर्मा ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया। पाकिस्तान की ओर से ओपनिंग करने को आए बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान, तो वहीं भारतीय टीम ने गेंदबाजों ने पाकिस्तान को काफी धीमी शुरुआत दी और क्योंकि भारतीय टीम शुरू से ही अपनी भयंकर गेंदबाजी से पाकिस्तान के ऊपर पकड़ बनाए रखे हुए थे, जिसमें पाकिस्तान की टीम कुछ पावर प्ले में खास कमाल नहीं कर पाई और सिर्फ चालीस रन ही बना पाई। लेकिन उसके बाद दोस्तों पावर प्ले के बाद रोहित शर्मा ने रविंद्र जडेजा को गेंद थमाई तो जडेजा ने पहले ही गेंद पर मोहम्मद रिजवान को अठारह रन के स्कोर पर पवेलियन भेज दिया। लेकिन उसके बाद दोस्तों फखर जमान ने आते ही लगातार तीन गेंद पर जडेजा की तीन छक्के लगा दिए और विस्फोटक अंदाज में खेलते हुए पच्चीस गेंदों में पचास रन ठोक डाले। तो वहीं दूसरी ओर से बाबर आजम ने भी अपना अर्धशतक पूरा कर लिया और दोनों ने मिलकर पिछहत्तर रन की साझेदारी कर डाली। लेकिन उसके बाद जसप्रीत बुमराह ने बाबर आजम की पारी का अंत किया और बाबर आजम साठ रन के स्कोर पर आउट हो गया। उसके बाद अगले ही ओवर में फखर जमान भी पचपन रन की पारी खेल के आउट हुए। लेकिन दोस्तों आखिरी के तीन ओवर में इफ्तिखार अहमद और शहबाज खान ने चालीस रन जोड़ के पाकिस्तान के स्कोर को एक सौ सत्तर के पांच पहुंचा दिया बीस ओवर में। और फिर इस लक्ष्य का पीछा करने के लिए रोहित शर्मा के साथ मैदान पर आते हैं विराट कोहली। दोस्तों विराट कोहली और रोहित शर्मा पहले ही ओवर से बल्ला चलाना शुरू कर देते हैं, जहां पर शाहीन अफरीदी के पहले ओवर में सत्रह रन बटोर लेते हैं और दोनों पावर प्ले में ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए साठ रन की साझेदारी कर लेते हैं। लेकिन आठवें ओवर की दूसरी गेंद पर विराट कोहली नसीम शाह के गेंद पर बाउंड्री लाइन पर कैच आउट हो जाते हैं और विराट कोहली बत्तीस रन बना के पवेलियन लौट जाते हैं। तो उसके बाद दोस्तों रोहित शर्मा का साथ देने मैदान पर आते हैं ऋषभ पंत। दोस्तों मैदान पर आते ही ऋषभ पंत पहले ही गेंद से बल्ला चलाना शुरू कर देते हैं और शाहबाज खान की पहले तो दो गेंदों में लगातार दो छक्के जड़ देते हैं। तो वहीं दूसरी ओर से कप्तान रोहित शर्मा भी मैदान के चारों ओर चौके छक्कों की बारिश करने लगते हैं और देखते देखते अट्ठाईस गेंदों में अपना अर्धशतक पूरा कर लेते हैं। ऐसे में दोस्तों ऋषभ पंत भी पीछे कहां हटने वाले थे। पंत ने भी इफ्तिखार अहमद की एक ओवर में बाईस रन ठोक के पूरे मैच को भारतीय टीम की ओर कर दिया और अपना अर्धशतक पूरा कर लिया।
और इस तरीके से दोनों ने मिलकर सौ रन की साझेदारी करके भारतीय टीम को एक ओवर पहले रहते ये मुकाबला जिता देते हैं। तो दोस्तों कैसे लगी आपको भारत और पाकिस्तान के बीच में रोमांचक मैच का पूरा हाईलाइट्स, हमें नीचे comment बॉक्स में बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे।